जैश्री राधे, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम आज पुझेश्री राधा बाबा कहते हैं भगवान के चर्णों में वीना का चिन्न भी है मुरली के अतिरिक्त भगवान को वीना अतिशय प्यारी है मुरली तो भगवान स्वेम धारण किये रहते हैं और स्वेम ही बजाते हैं परंतु वीना तो भगवान की प्रिया राधा जी की सक्षियों के हाथों में रहती है और वे ही इसे बजाकर भगवान को मुग्द कर देती हैं कभी कभी गायन के उत्सव में भगवान मूरली बजाते हैं और श्री राधाजी वीणा बजाती है उस समय प्रेम संगीत उत्सव में ऐसी दुरलब बहार आती है जिसका वर्णन ही असंभव है तार वाद्यों में सबसे आदी वाद्य वीणा है अनेक भक्तों के भावा नुसार भगवान के चरणों में जो वीणा है वह ब्रम वीणा है भगवान ने से अपने परम भक्त नारज्जी को परदान कर रखी है यह वीणा जो नारज्जी के हाथ में रहती है भगवान का नाम गायन करती है जिसके हिर्दय में भगवान के चरण बसते हैं उसके कान में वीना के समान परम सुरीला भगवान का नाम निरंतर ध्वनित होता रहता है जब मैं पुझ्य बाबा कहते हैं जब मैं पहली बार श्री भाई जी के पास गीता वाटिका में आया था तो उस दिन अश्विन शुकला एकादशी थी मैं मात्र तीन दिन ही गीता वाटिका में रहा था जहां तक मुझे याद है वह काल रास पूर्णिमा का मध्य रात्री का काल रहा होगा उस मध्य रात्री में शुब्र चांदनी में मुझे अतिशे मधुर स्वर में हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिश्न हरे क्रिश्न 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 हरे हरे महा मंत्र की ध्वनी सुनाई पड़ी यह नाम गायन इतना मधुर एवं सुरीला था कि मेरा संपूर शरीर रोमांचित हो उठा उन दिनों मैं कट्टर वेदानती था, सोहम मंत्र का जाब किया करता था दिन रात सब समय ब्रह्म विचार में ही मगन रहता था इस नाम धुनी के श्रवन ने मेरा ब्रह्म विचार तो स्थगित कर ही दिया था साथ ही मुझे परम भावुक बना कर इस नाम ध्वनी के साथ अपना कंठ स्वर मिलाने को भी विवश कर दिया इस अतिसे सुरीली ध्वनी में अपना कंठ स्वर मिला कर मैं भी बर्बस महामंत्र का गायन करने लगा कुछ ही छणों के प्रश्चाद मेरे शरीर में तिवर रोमांच के साथ सात्विक कम्प उदै होने लगा मेरी आँखों से अजस्त्र अश्रुधारा प्रवाहित होने लगी मैं अपने को रोक ही नहीं पा रहा था ये दपी मैं अपनी समग्र शक्ती से अपने को इस भावुक्ता से निव्रत करने की चेश्टा कर रहा था परंतु मुझे पराजय ही मिल रही थी आज अनुमान करता हूँ अवश्य ही यह परम मधुर ध्वनी चिनमे वीना की ही रही होगी क्योंकि चिनमे वीना के स्वर मूर्त होकर स्वते ही उच्चारित होते हैं उनका चिनमे निनाद ऐसा ही प्रभाव उत्पादक होता है इस चिनमे नाद से शुष्क से शुष्क प्राणी में भी रस का संचार हो जाता है उसके अंगों में अश्ट सात्विक विकारों के लक्षन भी प्रकट हो जाते हैं यह चिन में ब्रह्म वीना भगवान के चर्णों में अखंड निवास करती है भगवान के रसिक भक्तों को जैसे मुरली अपने नाद से आकर्षित करती है उसी प्रकार यह वीणा भी भक्त को भक्ती समुद्र में डुबा देने का सामर्थ रखती है आगे बाबा कहते हैं कि इन पत्रों में मैंने आपको भगवान के प्राय सभी प्रमुक चरण चिन्नों का वर्णन सुनाया उपनिश्दों में एक बहुत ही पवित्र उलेख है भगवान ने तो बहुत प्रवचन करने से प्राप्त होते हैं ने ही बहुत सुनने से वे तो उसी को प्राप्त होते हैं जो भगवान को वर्ण करता है यहां वरण करने का आर्थ यही समझना चाहिए कि भगवान के नाम रूप लीला एवं धाम में अपने चित्त को एक तान एकात्म कर देना जैसे कोई भगवान के नाम को ही अपना जीवन बना ले नाम जब से मृत्यु प्रेंत हटे ही नहीं जिववागत वानी नाम जबते जबते ही मृत्यु काल में भगवन नाम में लीन हो जाए जो इस प्रकार भगवान को अपने जीवन में वरण कर लेगा उसे निश्चे ही भगवान की प्राप्ती हो जाएगी आप तो परम सात्विक समजदार और सत्चरित्र सरल ब्राम्मन है भगवान के चर्णों को वरण कर लीजी चाहे भगवान के चर्णों के आश्रे से एक बार आपको प्रकट रूप में दुख, कश्ट, रोग, पीड़ा अभाव ही मिले आपका सर्वत्र घोर अपमान एवं तिरस्कार हो परंतु आप भगवान के चर्णों को ही अपनी सबसे बड़ी निधी मान कर नाम इसमर्ण करते हुए उनके आश्रे को ही अपना सबसे बड़ा संबल मान लीजिए फिर निष्चे ही ये जितनी भी उपर लिखी निधिया है सभी आपके करतल हो जाएंगी आपका जीवन निहाल हो जाएगा अन्य था तो ये सभी बाते आपको एवं मुझको कल्पना प्रसून ही लगेंगी फिर एक बार ये बात दोहराता हूँ पुनेह पुनेह एक ही बात दोहराता हूँ खूब भगवन नाम लीजिए भगवान के नाम आश्रेई साधक को भगवान का नाम गुरु बनकर ऐसे अनेकों परम चिन में अनुभव कराता है जो अभी हमारी कल्पना में भी नहीं है जो भगवान के नाम जब को परमादवर्ष त्यागता है वह अपने मन में चाहे अपने को महाग्यानी समझता रहे परंतु सच्ची बात यही है कि उसका अनमोल मानव जीवन व्यर्थ ही जा रहा है वह बहुत ही अनमोल दामी वस्तु से वन्चित हो जाता है जैश्री राधे जैश्री राधे